Hello guys, welcome to IFAS। तो आज के सेशन में हम बात करेंगे कि अगर आप B.Sc के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए CUET एग्जाम क्यों ज़रूरी है। अगर आप चाहते हो कि एमएससी करना है तो और वो भी एमएससी करने चाहते हो, अच्छे कॉलेजेस से करना चाहते हो, टॉप की यूनिवर्सिटी से करना चाहते हो, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों के लिए CUET एग्जाम बहुत ही ज़रूरी है। और CUET एग्जाम की अगर मैं बात करूँ तो 2023 का जो एग्जाम होगा CUET का, ये जून में होने वाला है। फर्स्ट जून से लेकर 10 जून के बीच में होने वाला है। मतलब आप मान के चलिए लगभग आपके पास पाँच महीने का समय है। और CUET के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाला है इस मार्च से। तो अगर आप B.Sc के स्टूडेंट हो, थर्ड ईयर में आप जा चुके हो और थर्ड ईयर में आप पढ़ रहे हो और आप चाहते हो कि आपको जो आपकी एमएससी है किसी बहुत बड़े सेंट्रल यूनिवर्सिटी से करनी है, तो बिल्कुल CUET एग्जाम आपके लिए है, तो आपको बिल्कुल CUET एग्जाम देना पड़ेगा। तो चलिए कुछ आप लोगों के लिए बता देता हूं कि आखिर हम CUET एग्जाम के थ्रू कहां कहां पर एडमिशन ले सकते हैं और क्यों CUET ज़रूरी है। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। तो सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आप लोग डीयू में एडमिशन लेना चाहते हो दिल्ली यूनिवर्सिटी में, तो यहाँ पर दिल्ली यूनिवर्सिटी में 2023 में एडमिशन लेने के लिए डीयू अलग से कोई भी एग्जाम नहीं कंडक्ट करेगा, आपको CUET एग्जाम देना होगा। जब आप CUET एग्जाम देंगे, CUET एग्जाम को क्रैक करेंगे, तो जाकर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में डीयू में आप एमएससी कर सकते हो। नॉर्थ कैंपस, साउथ कैंपस, जहां से भी आपको करना, बिल्कुल डीयू के कॉलेज से जाकर आप कर सकते हो। और बात करते हैं और कौन से कॉलेजेस में आप लोग एडमिशन ले सकते हो, तो बीएचयू से भी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो, आपका सपना है कि आप बीएचयू से एमएससी करना चाहते हो, तो इस केस में भी आपको इसका CUET का एग्जाम देना होगा। अगर आप जेएनयू से करना चाहते हो तो बिल्कुल जेएनयू से भी एमएससी कर सकते हो, बट वही फिर से यहाँ पर एक क्राइटेरिया आपके पास आ गई कि आपको क्या करना होगा, आपको CUET का एग्जाम देना होगा। उसके अलावा सौ से ज़्यादा जो टॉप के सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं, चाहे कोई भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी आपकी स्टेट में जो हो या सेंट्रल वाली यूनिवर्सिटी जो भी होंगी, टॉप वाली यूनिवर्सिटी, वहां पर अगर आप एमएससी करना चाहते हो, आपके नज़दीक की जो बड़ी सी यूनिवर्सिटी है वहां पर एडमिशन करना चाहते हो, तो आपको भी CUET का एग्जाम देना होगा। मतलब यहाँ पर आप लोगों को समझ में आ गया होगा, अगर आप B.Sc के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए CUET बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर आप लोग थर्ड ईयर B.Sc में हो तो अब आपके पास सिर्फ पाँच महीने बचे हैं, तो इन पाँच महीने को आप लोग अच्छे से यूज करिए CUET एग्जाम को लेकर। आप जो सोच रहे हो कि करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, बिल्कुल प्रिपेयर करना चाहिए। आप CUET एग्जाम के लिए लग जाइए। पाँच महीने ये जो समय है ना, एक कह सकते हैं अच्छा खासा समय है कि आप लोग जीरो से लेकर हाई लेवल तक पहुंच सकते हो, CUET एग्जाम में एक अच्छा रैंक ला सकते हो। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप CUET के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो, बिल्कुल भी आप लोगों को वेट नहीं करना चाहिए, CUET एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर स्टार्ट कर देना चाहिए प्रिपरेशन आपको। अगर आप लोग चाहो तो आप लोग हमारे साथ भी जुड़ सकते हो, क्योंकि हमारे यहाँ पर CUET के बैचेस आते हैं, CUET की बैच लॉन्च हुई है, तो आप लोग वहाँ पर भी जुड़ सकते हो। ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर कुछ भी डाउट रह जाता है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करके भी पूछ सकते हो। So thank you so much.